Мой малыш.
Я 15 лет думал.
Hello दोस्तों, welcome back. आज की कहानी एक action crime movie the hero की है, जिसमें यूथ नाम का एक रशियन स्पाई स्कूल होता है, जिसमें ऐसे स्पाई तैयार किया जाता है जो ओनली ऑर्डर को फॉलो करता है, जिसके बारे में केवल कर्नल रोडिन को ही पता होता है। लेकिन खुफिया एजेंसी और कुछ विलन्स के ग्रुप कर्नल के बेटे एंड्री रोडिन के पीछे पड़ जाते हैं। तो मूवी के स्टार्ट में लंदन के एम्बेसी के सामने कुछ लोग धरना प्रदर्शन कर रहे होते हैं, क्योंकि रोमन पोपाई नाम का एक रशियन जासूस उसी सीक्रेट स्कूल यूथ को एक्सपोज करने वाला होता है, क्योंकि इस स्कूल में बचपन से ही बच्चों को ट्रेनिंग देकर स्पाई बनाया जाता है, जिसके बारे में ऊपर के किसी भी अधिकारी को नहीं पता था। लेकिन तभी कुछ विलन आकर उसे किडनैप कर लेता है, जिसका लीडर भी उसी मीटिंग में था। अब सीन शिफ्ट होता है ऑस्ट्रिया के शहर में, जहां एक सर्फिंग बोट की दुकान को देखते हैं, जिसका ऑनर एंड्री रोडिन था। तभी एक बंदा अपने बेटे के लिए बोट खरीदने आता है, लेकिन उसे वही बोट चाहिए जो एंड्रू को उसके पिता ने दिया था, इसीलिए एंड्री उसे बेचने से मना करके दूसरा बोट दिखाता है। तभी एंड्री को एक कॉल आता है, जिसकी आवाज से एंड्री को लगता है कि उसके डैड ने कॉल करा है। वो बताता है कि यूथ खतरे में है, साथ ही एंड्री को वहां से भागने को भी कहता है। लेकिन तभी वो बंदा एंड्री पर अटैक कर देता है, लेकिन एंड्री किसी तरह उससे बचने में कामयाब हो जाता है और एक इलेक्ट्रिक बाइक लेकर वहां से बहुत दूर राइटेमू टावर के पास आ जाता है और उस कंपनी के एम्प्लॉय को चकमा देकर उसका आईडी चुरा लेता है। फिर बिल्डिंग में जाकर एक मारिया नाम के लड़की से मिलता है, जो एंड्री को पहचानने से मना कर देती है, क्योंकि वो यूथ का एक मेंबर होती है जो बिना पासवर्ड के किसी से यूथ के बारे में बात नहीं कर सकती। इस पर एंड्री कहता है कि उसे डैड ने कॉल करा था कि यूथ खतरे में है। ये सुनकर मारिया उसे एक रूम में ले जाती है और थोड़े कंफ्यूज्ड होकर कहती है कि डैड कैसे कॉल कर सकते हैं, क्योंकि वो तो 15 साल पहले ही मर चुके हैं। लेकिन एंड्री को यकीन था कि वो डैड ही था। तभी मारिया से मिलने दो बंदे आते हैं, इसीलिए एंड्री छुपकर उनकी बातें सुनने लगता है, लेकिन उनमें से एक बंदे को पता लग जाता है, इसीलिए मारिया और एंड्री दोनों बंदों को मारकर वहां से भागने लगते हैं। लेकिन सारे डोर बंद थे, इसीलिए एंड्री ग्लास तोड़ने की कोशिश करता है। तभी वो दोनों बंदे फिर से आकर हमला कर देता है। ये दोनों भी उसे फिर से पीट कर बेहोश कर देता है और एक रोप के मदद से बिल्डिंग से उतर जाते हैं। उसके बाद खुफिया एजेंसी में एक ऑफिसर जनरल कटाइब को बताता है कि मारिया यूथ से है, जो एक कंपनी के लिए पीआर एजेंट है। तभी जनरल कटाइब फुटेज में एंड्री को देखकर पहचान लेता है कि ये तो यूथ का लीडर रोडिन का बेटा है, इसीलिए उसके पीछे एजेंट लगाने को कहता है। उसके बाद जर्मनी में दो एजेंट को देखते हैं, जिसे बताया जाता है कि कर्नल रोडिन एक लीजेंड थे, जिन्होंने 2000 के शुरुआत में देश भर के काफी सारे बच्चों को स्कॉट करके एक विदेशी स्कूल में भेज दिया था, जिसे यूथ कहा जाता है, जिसमें केवल आदेश को फॉलो करने वाले स्पाई को तैयार किया जाता है। उसके मिशन के सफलता के 2 साल बाद ही एक हादसे में कर्नल की मौत हो गई, क्योंकि यूथ का पता और पासवर्ड केवल उन्हीं को पता था, इसीलिए यूथ के बारे में आज तक किसी को पता नहीं लगा। लेकिन 2 हफ्ते पहले रोमन पोपाई को उसके भाषण के दौरान ही किडनैप कर लिया गया, जो यूथ का ही एक मेंबर था। लेकिन आज यूथ के 2 और लोगों को देखा गया, जो एंड्री और मारिया होती है, इसीलिए दोनों को जिंदा पकड़ने का आदेश दिया जाता है। दूसरी तरफ एंड्री और मारिया को देखते हैं। मारिया एंड्री को पासवर्ड याद है या नहीं पूछती है। इस पर एंड्री कहता है उसने ट्राई करा था लेकिन याद नहीं कर पाया। इधर वो एजेंट अपने साथी के साथ एंड्री और मारिया को पकड़ने के लिए निकल पड़ते हैं। उसके बाद एंड्री एक रेस्टोरेंट में बैठकर मारिया को एक नंबर याद करके बताता है, जिस पर मारिया कॉल लगाने लगती है, लेकिन तभी एंड्रू को दोनों अटैकर दिख जाते हैं। वहीं पर कुछ पुलिस भी होते हैं, इसीलिए एंड्री अटैकर और पुलिस का ध्यान भटकाने के लिए उसे ही आपस में लड़ा देता है और मौके का फायदा उठाकर गैस सिलेंडर ब्लास्ट करके वहां से निकल जाते हैं। उसके बाद मारिया बताती है कि हमारा फेस सभी डेटाबेस में आ गया है, इसीलिए हमें छुपना होगा। दूसरी तरफ कमांडर कटाइब ऑफिसर्स को बताता है कि इस खेल के पीछे कोई और है जो ये सब करवा रहा है, इसीलिए हमें जल्दी से उन्हें पकड़ना होगा। इधर मारिया और एंड्री आपस में लड़ने का नाटक करके दो बंदों के बोट का चाबी चुरा लेता है और उसका बोट लेकर पोलैंड के रास्ते अपने घर रूस को निकल पड़ते हैं। वही खुफिया एजेंट वाले उन्हें ट्रैक करके दूसरे पुल पर पकड़ने का प्लान बनाते हैं और पुल को ब्लॉक करके वेट कर रहे होते हैं। लेडी एजेंट एंड्री के बोट में शूट कर देती है, लेकिन तभी वो अटैकर बंदा भी हेलीकॉप्टर लेके आ जाता है और दोनों ऑफिसर पर हमला कर देता है, जिसमें लेडी एजेंट के हस्बैंड की गोली लगने से मौत हो जाती है। वहीं इसका फायदा उठाकर एंड्री और मारिया वहां से भाग जाते हैं। खुफिया एजेंसी के हेडक्वार्टर में लेडी ऑफिसर बताती है कि उसने उन्हें खो दिया और उन्हें ढूंढने का हमारे पास कोई सुराग भी नहीं है। इस पर कटाइब को यकीन होता है कि वो दोनों या तो पोलैंड में होंगे या फिर ग्रोनोब में। उधर मारिया और एंड्री ग्रोनोब में होते हैं। मारिया पूछती है तुमने युद्ध क्यों छोड़ा? इस पर एंड्री बताता है कि उसने युद्ध छोड़ा नहीं, उसे निकाल दिया था। एंड्री कहता है क्यों ना हम एक आईडी का जुगाड़ करके यहीं रुक जाए। इस पर मारिया बताती है कि युद्ध उसके जीवन का उद्देश्य है, इसीलिए वो उसे छोड़कर यहाँ नहीं रुक सकती। और फिर ये लोग रोमांस और मस्ती करने लगते हैं। तभी पैराग्लाइडिंग करते हुए खुफिया एजेंसी को इनका लोकेशन पता लग जाता है। उसके बाद मारिया और एंड्री उसके डैड के कब्र पर आते हैं। वहीं खुफिया एजेंसी के फोर्सेस उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं, लेकिन तभी एंड्री के डैड आकर दोनों को बचा लेता है, जो 15 इयर्स पहले मरने का नाटक कर रखा था। ये देखकर कटाइब हैरान हो जाता है, साथ ही मारिया को भी यकीन नहीं होती है। इस पर कटाइब उन्हें जिंदा पकड़ने का ऑर्डर देता है। तभी मारिया गाड़ी से गिर जाती है, जिसे पुलिस वाले अरेस्ट कर लेते हैं। एंड्री गाड़ी रोकने को कहता है, लेकिन उसके डैड कहता है कि वो लोग उन्हें कुछ नहीं करेंगे और कटाइब कर्नल को चेस करने लगते हैं, क्योंकि वो दोनों पुराने दोस्त थे। इसीलिए एंड्री के डैड कटाइब के गाड़ी को ठोककर वहां से निकल जाते हैं, लेकिन कटाइब बच जाता है। इधर एंड्री डैड को 15 साल में पहली बार फोन करने के लिए thanks कहता है। इस पर उसके डैड मना करते हैं कि उसने कॉल नहीं करा था और एंड्री को बेहोश कर देता है। उसके बाद एंड्री को उसके डैड के घर में होश आता है, इसीलिए वो इधर उधर घूमने लगता है। तभी उसके डैड आकर उसे एक दूध का बॉटल पीने को देता है, क्योंकि एंड्री का याददाश्त बहुत स्ट्रॉन्ग था, इसीलिए पेन और पेपर देकर उन सभी लोगों का नाम लिखने को कहता है जिससे वो 15 सालों में मिला है। दूसरी तरफ मारिया जेल में शांत बैठी होती है। तभी कटाइब आकर उसके बारे में पूछता है। इस पर मारिया उसे कहती है कि वो अब जर्मन नागरिक है, इसीलिए उसे एक वकील की जरूरत है। ये सुनकर कटाइब गुस्सा होकर कहता है कोई भी काउंसिल जान नहीं पाएगी कि तुम कहाँ पर हो, इसीलिए बेहतर होगा कि तुम बोलना शुरू करो। लेकिन फिर भी मारिया कुछ नहीं बोलती। इधर एंड्री एक पूरा बुक लिख देता है और एंड्री के डैड पूछते हैं कि मारिया तुमसे कैसे मिली। इस पर एंड्री सब कुछ बता देता है कि पोलैंड के पैराशूट फेस्टिवल में मारिया मुझे अचानक से दिखी, फिर मैंने उसे सोशल मीडिया के थ्रू ट्रैक करा और उसके पास पहुंच गया। यह सुनकर डैड एंड्री को डांटता है कि तुम इतनी आसानी से अपनी सारी डिटेल्स बाहर कैसे निकाल सकते हो। इस पर एंड्री बताता है कि उसे छुपने की क्या जरूरत है, वो जासूस थोड़ी ना है। उसके बाद कर्नल कुछ लोगों को फोन करता है ताकि एंड्री को स्वीडन ले जा सके, जहां फिर से उसे अपने आप ही रहना होगा। लेकिन एंड्री मारिया के बिना जाने से मना कर देता है। दूसरी तरफ कटाइब डिस्कस कर रहे होते हैं कि रोडिन कहीं नहीं जा सकता क्योंकि हमने बाहर निकलने का सारा रास्ता बंद कर दिया है। लेकिन तभी कर्नल रोडिन हेडक्वार्टर में ही आकर अपने आप को अरेस्ट करवा देता है। इधर एंड्री इलेक्ट्रीशियन बनकर खुफिया एजेंसी के बिल्डिंग में घुस जाता है, क्योंकि उसके डैड ने कहा था कि उसे रात के 8:30 बजे पावर कट करनी है, लेकिन गलती से उससे अलार्म बज जाती है, इसीलिए सभी गार्ड उसे घेर कर शूट कर देता है। क्योंकि वो बुलेट जैकेट पहन रखा था इसीलिए वो केवल बेहोश होता है। इधर कर्नल का सामान चेक किया जा रहा था, तभी कर्नल टाइम पूछता है जो रात के 8:30 बज चुके थे। उधर थोड़ी देर बाद एंड्री को होश आ जाता है। सेल में कटाइब कर्नल से बात करने जाते हैं, जहां उसी के अपोजिट चैम्बर में मारिया भी होती है। कटाइब कर्नल से पूछता है कि तुमने अपने मौत का नाटक क्यों किया। इस पर कर्नल कटाइब से पूछता है कि तुमने यूथ को किससे बेचा। ये सुनकर कटाइब का दिमाग घूम जाता है कि ये क्या बोल रहा है। उधर एंड्री गार्ड को चकमा देकर जनरेटर में शॉर्ट सर्किट कर देता है, जिससे लाइट कट जाती है, लेकिन तभी बैकअप ऑन हो जाती है। ये देखकर एंड्री मेन जनरेटर ढूंढने लगता है। इधर कटाइब कर्नल से बात करके चला जाता है। तभी कर्नल मारिया को एक सिग्नल देता है। ठीक उसी वक्त एंड्री जनरेटर बंद कर देता है। उसके बाद कर्नल को गाड़ी चलाते हुए देखते हैं जो मारिया को छुरा कर ले आया था। तभी एंड्री भी आ जाता है। कर्नल एंड्री को मारिया के लिए जूस देता है। उसके बाद कर्नल बताता है कि कटाइब ही यूथ को बेचना चाहता है, इसीलिए हमें साथ में मिलकर काम करना होगा और कटाइब को पकड़ने निकल पड़ते हैं। फिर एक जगह पहुंचकर एंड्री को बाहर निकलने को कहता है, क्योंकि वो मिशन का हिस्सा नहीं था, इसीलिए उसे पोलैंड जाना होगा। इस पर एंड्री मारिया को साथ चलने को कहता है, लेकिन कर्नल मना कर देता है कि वो भी ड्यूटी पर है, इसीलिए तुम्हें अकेले ही जाना होगा। वहां से एंड्री गुस्से में आगे बढ़ जाता है, लेकिन तभी खुफिया एजेंसी के ऑफिसर्स उसे अरेस्ट कर लेते हैं। वहीं छुपकर अटैकर बंदे भी ये देख रहा होता है। लेडी ऑफिसर एंड्री को बताता है कि उसके डैड विदेशी खुफिया एजेंसी आए थे और जब कैमरा बंद था तब उन्होंने कटाइब को अपने साथ मिला लिया। ये सुनकर एंड्री को समझ नहीं आता है कि उसने डैड की मदद क्यों की, क्योंकि कटाइब तो यूथ को बेचना चाहता था। फिर लेडी ऑफिसर बताती है कि मारिया का फेस्टिव में एक्सपोज करना और तुमसे मिलना ये सब एक प्लान था ताकि तुम मारिया को तुम्हारे डैड तक ले जा सको, लेकिन तुम्हारे डैड तो उससे भी आगे निकले। मारिया को पहले अरेस्ट करवाया, फिर छुरा कर पता भी लगा लिया कि इन सब के पीछे मारिया ही थी जो यूथ को बेचना चाहती है। एंड्री को भी समझ आ जाता है कि मारिया हर बार उससे पासवर्ड के बारे में क्यों पूछती रहती थी। तभी अटैकर बंदे मारिया को इन्फॉर्म कर देता है कि एंड्री को खुफिया एजेंसी ने पकड़ लिया है और तभी कर्नल के गाड़ी को बहुत सारे गाड़ी कवर कर लेते हैं। लेकिन कर्नल को तो ये सब पहले से ही पता था, इसीलिए मारिया से कहता है कि तुम वही सोच रही हो जो मैं चाहता था, इधर कटाई भी कर्नल के गाड़ी को ट्रैक कर रहा था। दूसरी तरफ अटैकर पुलिस वालों पर हमला कर देता है, जिसमें लेडी ऑफिसर को गोली लग जाती है और एंड्री को किडनैप करके मारिया के पास ले जाता है ताकि कर्नल अपने बेटे के बदले उसे यूथ का पासवर्ड बता दे। ये देखकर कर्नल उसे जाने देने को कहता है, साथ में कंडीशन भी रखता है कि हर 5 मिनट में एंड्री कॉल करके बताएगा कि वो सेफ है या नहीं और हर कॉल पर तुम्हें एक पासवर्ड मिलता रहेगा। इस पर मारिया भी मान जाती है और एंड्री को एक कार देकर भेज देती है। लेकिन एंड्री रास्ते में गाड़ी रोककर सोचने लगता है। इधर कटाई भी टारगेट को लॉक करके बैठा था। कर्नल कहता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था तुम ही वो गद्दार हो। इस पर मारिया बताती है कि आपने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, हमें लैब में फंसाकर आदेश का पालन करने को कहा, लेकिन कब तक कोई पता नहीं, लेकिन अब यूथ नए तरीके से चलेगा। तभी मारिया का फोन बजता है और खिड़की से एंड्री अंदर आकर खुद पर गोली चलाने को कहता है। यह देखकर कर्नल का प्लान बिगड़ने लगता है, इसीलिए वो बाहर कटाइब को सिग्नल देता है। तभी एक गोली आकर उसके चेस्ट पर लगती है, जिससे मौके पर ही कर्नल की मौत हो जाती है। मारिया के लोग भी एंड्री को बेहोश करके अपने साथ ले जाते हैं। उसके अगले दिन एंड्री अपने आप को बंद पड़े कमरे में पाता है। तभी मारिया आकर बताती है कि उसके डैड को कटाइब ने मारा है और एंड्री को अपने तरफ मिलाने की ट्राई करती है। साथ ही उसे पासवर्ड को याद करने को भी कहती है, लेकिन एंड्री फिर से वही आंसर देता है कि उसे कुछ मालूम नहीं। लेकिन मारिया को समझ आ गया था कि एंड्री की ताकत उसकी याद है, इसीलिए उसे एक इंजेक्शन लगा देती है। तभी एंड्री को उसके पापा द्वारा सिखाया पोएम याद आता है और वो समझ जाता है कि वो खुद ही एक पासवर्ड है। उसके बाद मारिया एंड्री को उसके पुराने साथी के बारे में बताने लगती है कि वो सभी अच्छे अच्छे पोस्ट पर है, लेकिन बिना पासवर्ड के वो किसी से बात नहीं कर सकती और एंड्री को डराने के लिए उनमें से एक को मरवा देती है। यह देखकर एंड्री घबराकर उसे क्लू देता है कि शायद डैड के घर में कुछ मिल जाए हमें। इस पर मारिया एंड्री को लेकर कर्नल के घर जाती है, जहां पर एंड्री अपने डैड के जैकेट और ग्लास उतारकर पहन लेता है। जैकेट में एक रिमोट भी होता है और फिर उसी मिरर वॉल के पास आकर खड़ा हो जाता है जहां उसके डैड खड़े होते थे और रिमोट को प्रेस करता है। तभी उस ग्लास वॉल में पूरे दुनिया का मैप के साथ सभी का लोकेशन दिख जाता है। साथ ही सभी को एक साथ कॉल भी लग जाता है। एंड्री मारिया से कहता है मुझे पासवर्ड पता है, लेकिन मारिया को यकीन नहीं होती है। इस पर एंड्री उसे पोएम सुनाने लगता है और कहता है कि अब यूथ का पासवर्ड मैं ही हूँ, यहाँ के सारे आदेश मेरे संपर्क में दिए जाते हैं और गॉगल्स मारिया को पहना देता है, जिससे उसे भी सारे मैप दिख जाते हैं। फिर एंड्री मारिया को उसके क्लाइंट को बुलाने को कहता है जो यूथ को खरीदना चाहता है, और ये वही आदमी होता है जो मूवी के स्टार्ट में रोमन पोपाई को किडनैप करवाया था। उसके बाद दोनों उस क्लाइंट के अड्डे पर जाते हैं, जहां एंड्री क्लाइंट को पासवर्ड बताने से पहले 3 शर्तें रखता है कि पहला 100 मिलियन यूरो, दूसरा यूथ का सभी आदेश एंड्री के थ्रू ही जाएगा, ये उसके सेफ्टी के लिए है, और तीसरी शर्त में मारिया को मांगता है। क्लाइंट को भी एंड्री का शर्त पसंद आता है, इसीलिए सभी को पार्टी के लिए एक सीक्रेट जगह पर लेकर जाने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ खुफिया एजेंसी को एंड्री का सिग्नल मिलता है जो एंड्री ने सीक्रेट वे से भेजा था, इसीलिए सभी उस क्लाइंट को पकड़ने निकल पड़ते हैं। इधर क्लाइंट दोनों को उसके अड्डे पर लेकर पहुंच जाता है जो एक टनल में था, जहां वो बंदा भी था जिसने एंड्री पर दुकान में हमला किया था।
साथ में दो प्लास्टिक सर्जरी के डॉक्टर भी होते हैं जिसे पकड़ कर लाए थे। क्लाइंट उनमें से एक डॉक्टर को मार देता है, इसीलिए दूसरा डॉक्टर डर के मारे काम करने के लिए तैयार हो जाती है। फिर क्लाइंट एंड्री का हमशक्ल बनाने को कहता है और साथ में एंड्री को ये भी बताता है कि मारिया प्रेग्नेंट है। ये सुनकर एंड्री को ना चाहते हुए भी कोऑपरेट करना पड़ता है क्योंकि वो बच्चा एंड्री का ही था। दूसरी तरफ कटाई भी अपनी खुफिया एजेंसी के टीम के साथ होता है जो दो टीम बनाकर पानी के रास्ते टनल तक पहुंचने लगते हैं, लेकिन तभी तीन बंदे पानी से निकलकर सभी पर हमला कर देता है, जिससे कटाइब के बहुत सारे साथी घायल हो जाते हैं। वहीं दूसरी टीम टनल में पहुंचकर रास्ता क्लियर करने लगते हैं। बाहर कटाइब भी उन तीनों को शूट कर देता है, लेकिन उसके कॉमरेड की गोली लगने से मौत हो जाती है। टनल में मारिया भी जिंजर नाम के एक लड़की को कूटकर अपने आप को छुड़ा लेती है। लेडी एजेंट भी सभी को फोड़ रही होती है। वहीं एंड्री भी उस बंदे से गन छीनकर अपने आप को छुड़ा लेता है। तभी डॉक्टर भी वहां से भाग जाती है और कटाई भी टनल में पहुंच जाता है। वहीं एंड्री मारिया को अरेस्ट करवाकर कहता है कि वो उसका वापस आने तक इंतजार करेगा। फिर कटाई उस क्लाइंट और मारिया को लेकर जाने लगता है। तभी एंड्री पूछता है कि उसके डैड को गोली किसने मारी थी। इस पर कटाई को उसे बताना ही पड़ता है कि उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं था, क्योंकि वो ऐसा ही करते थे जब मिशन पर कोई साथी पकड़ा जाता था, जिससे थोड़ी देर के लिए लगता है कि वो मर चुके हैं, लेकिन इस बार तुम्हारे डैड कोमा में चले गए। ये सुनकर एंड्री खुश हो जाता है क्योंकि उसके डैड जिंदा थे। कटाइब कहता है उसके पास कम समय है, इसीलिए एंड्री भागता हुआ अपने डैड के पास जाता है और सॉरी बोलकर अपने गिले शिकवे बताने लगता है। साथ ही अगर उसका बेटा हुआ तो डैड का ही नाम देगा। तभी उसके डैड कोमा से बाहर आ जाता है और बताता है कि सारे यूथ मेंबर इकट्ठा हुए हैं, तुम उनसे जाकर मिलो क्योंकि अब से एंड्री ही यूथ को लीड करेगा। तभी वहाँ कटाई भी आ जाता है। इस पर एंड्री दोनों को अकेला छोड़कर चला जाता है क्योंकि कटाइब कर्नल का अच्छा दोस्त था, इसीलिए कर्नल कटाइब को thanks कहता है सही टाइम पर गोली मारने के लिए, नहीं तो वो सभी पासवर्ड उगलवा लेते और मिशन खत्म हो जाती। उसके बाद एंड्री कहता है कि यूथ से मिलने का टाइम आ गया है और इसी के साथ ये कहानी खत्म हो जाती है। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग एक्सप्लेनेशन वीडियो आप तक पहुंचता रहे। और हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.